नमस्कार। अब अपने दो संधि हो गई है, एक हो गई है यण संधि, दूसरी हो गई है अयादि संधि। परीक्षा में प्रश्न हमेशा यही पूछेंगे कि या तो इको यणची सूत्र की व्याख्या करो या उसकी ससूत्र व्याख्या करो, या फिर कोई एक उदाहरण देंगे उसका संधि विच्छेद करते हुए आपको ससूत्र व्याख्या करनी है। उसी प्रकार आपको एच ओ आया आया वह सूत्र की व्याख्या करनी है, सूत्र का अर्थ लिखना है, फिर कोई एक उदाहरण लिखना है, उसकी व्याख्या करनी है, या फिर अयादि संधि का कोई एक उदाहरण दे देंगे, उसका आपको संधि विच्छेद और विग्रह करना चाहिए, करना होगा। अब आपकी अगली संधि आ गई है गुण संधि। गुण संधि का पहला सूत्र है अदेंग गुण। अदेंग गुण क्या कहता है, पहले तो इस सूत्र का अर्थ देख लेते हैं। इसमें तीन शब्द है, अत, एंग, गुण। अत का मतलब अ, एंग, एंग प्रत्यय है, कौन कौन प्रत्याहार है, सॉरी कौन कौन से है ये प्रत्याहार में। एंग का मतलब ए उ ग, ए और ओ दो वर्ण, और उसके बाद में तीसरा शब्द है गुण। अत, एंग और गुण। अत यानी अ, एंग का मतलब है ए और ओ, और आगे आगे गुण, यानी कि अ, ए और ओ, इन तीनों की गुण संज्ञा होती है। संज्ञा की परिभाषा आपने आज तक रटी हुई है कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या जगह के नाम को अपन संज्ञा कहते हैं, लेकिन आज तक व्यवहारिक आपको पता नहीं होगा कि संज्ञा कैसे होती है। कि आपने अ, ए और ओ इन तीन वर्णों का नाम क्या दे दिया है कि इन तीनों का हमने नाम दे दिया है गुण, तो ये इनकी एक गुण संज्ञा हो गई, यानी कि किसी वस्तु का आप नाम दे देते हो वही उसकी संज्ञा होती है। तो आपने आज से याद रखेंगे आपकी गुण कौन है। जैसे ही आपको पूछा कि गुण कौन है कि सर अ, ए और ओ, ये तीन है जो गुण है, इन तीनों का नाम क्या है, गुण है। चलो मान लिया इन तीनों का नाम गुण है, ये क्यों इनका नाम गुण लिखा हुआ है, तो आगे एक सूत्र आएगा उसमें अपने ये काम आएगा। क्या सूत्र है, आद गुण। आद गुण क्या कहता है कि अवर्ण से परे अच होने पर पूर्व प्लस पर दोनों की जगह गुण आदेश होगा। समझ गए? हम्म, नहीं समझे। आद का मतलब अवर्ण, आद नहीं है यहाँ पर त। देखो किसी भी वर्ण के पीछे त लग जाए उसका मतलब क्या है कि वह सिर्फ अपना नाम ही कहेगा, अपने पड़ोसी को वो साथ में लेकर के नहीं आएगा। यानी कि आपको किसी फलाने घर से न्योता मिला है तो उसमें आप कह दिया कि फलाने आदमी को ही आना है, उसके पीछे तो आपको क्या है कि उसी को जाना है, दूसरे आदमी को अपने भाई बहन या पड़ोसी को साथ में नहीं ले जाता। उसी प्रकार किसी वर्ण के पीछे त लग गया, यानी कि वो खुद का ही नाम है, दूसरे किसी को साथ में वो नहीं ला सकता। तो यहाँ पर आद का मतलब अवर्ण, अवर्ण का मतलब अ या आ।
अ या आ के बाद में कोई अच का मतलब कोई स्वर आए, है ना, तो क्या होगा कि दोनों की जगह, देखो इससे पहले अपने अयादि संधि की है, यण संधि की है, उसमें क्या होता था कि जैसे यण संधि में क्या होता था कि ई उ री री के बाद में कोई अच आए तो ई की जगह य, उ की जगह व, री की जगह र, र सॉरी र और री की जगह ल करना है। वैसे कि वैसे ए ओ आई औ के बाद में कोई भी स्वर आए तो ए की जगह ऐ, ओ की जगह औ, आई की जगह आई, औ की जगह आओ करना है। यानी कि खाली पहले वाले वर्णमालाओं की जगह ही परिवर्तन करना है। लेकिन अधिक गुण सूत्र सॉरी आद गुण सूत्र ये कहता है कि अवर्ण के बाद कोई स्वर आए तो प्लस के पहले और बाद में दो दो दोनों स्वर है, दोनों की जगह अपने को क्या करना है, गुण आदेश कर देना है, यानी कि गुण बैठा देना। अब गुण क्या है कि अपने ने अपन ने अभी याद किया था कि अ, ई और ओ इन तीनों का नाम क्या है, गुण है। चलो मान लिया भाई इनका नाम गुण है। संधि विच्छेद करें, कैसे करोगे? मेरे उस मैंने एक उदाहरण लिखा हुआ है इसमें, उपेंद्र। चलो समझ गए, उपेंद्र। संधि विच्छेद करो, क्या होगा? उप प्लस इंद्र, हो गया, हो गया सर। अब देखो प्लस है, प्लस से पहले क्या है, उप, प के अंदर अ है, हाँ जी है। उसके बाद क्या है कि ई है सर। चलो अ प्लस ई। अपने सूत्र क्या कहता है, आद गुण। ये सूत्र ये कहता है कि अ वर्ण यानी कि अ और आ के बाद में कोई स्वर आए, यहाँ पर प के अंदर वाले अ के बाद में कोई स्वर ई है, हाँ सर है। तो इन दोनों की जगह अपने को क्या करना है कि अपने को करना है गुण। अब गुण में कौन कौन से हैं सर? के गुण में है तीन वर्ण, अ, ए और ओ। तीनों में से कौन सा करें? तो वही वहाँ वापस जाना है। यण संधि में अपन ने एक सूत्र पढ़ा था स्थानीय अंतरतम, कि जब आदेश करना हो तो उनमें उच्चारण स्थान समान होना चाहिए। यहाँ पर अ का उच्चारण स्थान कंठ है, ई का उच्चारण स्थान तालु है, यानी कि कंठ और तालु। और अपने ए का उच्चारण स्थान क्या है कि वो भी कंठ तालु है। तो अपन यहाँ पर क्या करेंगे, ए करेंगे, जबकि ओ नहीं करना है ना। तो यहाँ पर प के अंदर से अ गया, आगे वाली ई गई, दोनों की जगह अपन ने ए कर दिया। फिर मिलाए तो क्या होगा, उ प के अंदर ए की मात्रा पेंद्र, उपेंद्र। वैसे के वैसे और उदाहरण इसके हो सकते हैं, बहुत से हो सकते हैं। महर्षि होगा, कैसे होगा? महर्षि का संधि विच्छेद करेंगे अपने, महा प्लस ऋषि, अ के अंदर आ है, उसके बाद में री है, है ना। तो आ और री, आ जो कि अवर्ण है और री, इन दोनों की जगह अपने को क्या करना है कि अपने को करना है, चलो इसका नीचे एक और उदाहरण, आ ही रहा है तो चलो ये अपन बाद में करा, इसी के साथ में देख लेंगे, है ना।